हे दोस्तों, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए most important confused words for all government exam लेकर आया हूँ दोस्तों। ये CONFUSED वर्ड इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, हर बार एग्जाम में आते हैं और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो आप इसको ईमानदारी से पढ़ लेना, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे जहाँ इंग्लिश पूछी जाती है, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा दोस्तों। तो अच्छे से पढ़िएगा, आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, यूज़ करिएगा, वरना टाइम लौट के वापस नहीं आएगा भाई, इसलिए बी फोकस्ड। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है एक्सेप्ट। ये क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है टू रिसीव अ थिंग। मतलब जैसे एक आपने हो, आपकी गर्लफ्रेंड है, आपने गर्लफ्रेंड को बढ़िया रोज़ दिया, उसने एक्सेप्ट कर लिया, मतलब स्वीकार कर लिया, इसी को बोलते हैं एक्सेप्ट। तो A double C E P T, to receive a thing. Spelling भी ध्यान रखिएगा क्योंकि इंग्लिश में स्पेलिंग वाले क्वेश्चन भी आते हैं। सेकंड देखिए, ये है एक्सेप्ट। ये भी एक्सेप्ट है, ये भी एक्सेप्ट है, लेकिन मीनिंग अलग है। ये ई वाला है, तो E X C E P T ये वाला एक्सेप्ट है। इसका मतलब होता है लीविंग अपार्ट और एक्सक्लूडिंग, मतलब इसको छोड़ के। जैसे आप बोलोगे यार मैं सब कुछ खाता हूँ एक्सेप्ट मीट, मतलब मैं मीट नहीं खाता हूँ, except meat I eat everything. तो आप ऐसे एग्जाम्पल करके यूज़ कर सकते हैं, है ना, except meat I eat everything. तो ये वाला मतलब ये होता है एक्सेप्ट का। ओके, समझ में आ रहा होगा आपको। थर्ड देखिए, ये होता है दोस्तों एक्सपेक्ट। एक्सपेक्ट बहुत अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है होप करना होता है, क्या उम्मीद करना, है ना। तो ऐसा बोलेंगे कि भैया I was expecting from you, है ना, टू हेल्प मी। इस तर, इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं कि भैया मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप मुझे पैसे दोगे, मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप मेरी हेल्प करोगे, मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप मुझे अपनी गाड़ी चलाने के लिए परमिशन दे दोगे। इस तरीके से इसको होप के सेंस में यूज़ करते हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा। फोर्थ, सस्पेक्ट। ये क्या होता है दोस्तों? टू एप्रीहेंड, मतलब सस्पेक्ट मतलब थोड़ा वो संदेह करना एक तरीके से, इसको बोलते हैं टू एप्रीहेंड करना, संदेह करना कि यार पता नहीं ये अपना गोल अचीव होगा कि नहीं, ये इस तरीके से ये वाला काम होगा कि नहीं, इसको बोलते हैं सस्पेक्ट, है ना, सस्पिशियन ऐसा वर्ड बोलते हैं ना, इसको ध्यान रखिएगा। फिफ्थ देखिए, ये है अडॉप्ट। अडॉप्ट मतलब होता है टू एक्सेप्ट। अडॉप्ट मतलब वही एक्सेप्ट करना कोई चीज़ को, to take another person's child legally. Adopt मतलब ये भी होता है कि भैया जिस आ, आ, मतलब आदमी और उसकी बीवी का बच्चे नहीं होते तो वो क्या करते हैं, बच्चे को अडॉप्ट करते हैं। तो ये वाला वर्ड वहाँ यूज़ होता है कि भैया किसी बच्चे को जो अपन गोद ले लेते हैं ना, उसी को अडॉप्ट करना भी बोलते हैं और एक एक्सेप्ट करना भी बोलते हैं। अलग अलग सेंस में अलग अलग तरीके से यूज़ होगा। तो आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसा कैसे यूज़ करना है। अगर कोई बात चल रही है कोई बच्चे को अडॉप्ट करने की तो वहाँ ये वाला अडॉप्ट यूज़ होगा, और अगर कोई चीज़ एक्सेप्ट करने की बात चल रही है तब भी ये अडॉप्ट यूज़ होगा। बस यही तो इंग्लिश का खेल है भाई, शानदार तरीके से इसको अच्छे से पढ़ना है। ये देखिए अडेप्ट, ये क्या होता है दोस्तों? अडेप्ट मतलब होता है प्रोफिशिएंट, स्किलफुल, एड्रोइट, डेक्स्ट्रस, मतलब बहुत ज़्यादा चैंपियन अपनी चीज़ में, प्रोफिशिएंट। मान लो आ, कोई आपका दोस्त होगा जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में मस्त होगा, बिल्कुल प्रोफिशिएंट होगा, बहुत शानदार, तो आप बोल सकते हो he is very adept in programming skills, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा योद्धा है, बहुत एड्रॉइट है, बहुत स्किलफुल है, बहुत प्रोफिशिएंट है, बहुत इफिशियंट है, इसी को बोलेंगे अडेप्ट। बहुत अच्छा वर्ड है दोस्तों। तो मैं आपको ऐसे बोलूँगा कि इसको आप ऐसे यूज़ करना कि भैया लोग, लोग आपके बारे में बोले कि भैया आप ये ये बंदा या ये जो लड़की है वो बहुत अडेप्ट है, मतलब she is very adept in maths, she is very adept in English, ऐसा बोल सकते हो, है ना। मतलब she is very proficient in English, इस तरीके से इसको याद रखना विजुलाइज करके। चलो आगे बढ़ते हैं। सेवन्थ है अडेप्ट। ये क्या होता है दोस्तों? टू चेंज अकॉर्डिंगली। सिंपल सा है, ये अडेप्ट था, इसमें स्किलफुल की बात चल रही है, भूल मत जाना, एक ये अडेप्ट होता है। जैसे मैं बोलता हूँ कि भैया मैं हर चीज़, हर सिचुएशन में, हर चीज़ में अपने आप को अडेप्ट कर लेता हूँ। मान लो गर्मी का मौसम है तो गर्मी अब मान लो लगी रही है तो अब रोगे थोड़ी, तो भैया अपने आप को अडेप्ट करना सीखो कि हाँ भैया थोड़ी बहुत गर्मी तो लगेगी, तो आप अडेप्ट कर गए। मान लो आप कहीं रिलेटिव के यहाँ गए, लेकिन वहाँ पंखा कूलर टीवी कुछ नहीं है, है ना, आप इंटरनेट के बिना यहाँ जी नहीं सकते, लेकिन जब अपने रिश्तेदार के यहाँ गए जहाँ इंटरनेट वगैरह कुछ नहीं है, तो आप अपने आप को अडेप्ट करोगे, अपने आप को ढाल लोगे, हाँ भैया यार इंटरनेट नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन अपने आप को मेंटेन कर लोगे, अडेप्ट कर लोगे। इसी को बोलते हैं मतलब घुल मिल जाना उस जगह में, है ना। समझ में आया? चलिए एट्थ है एल्यूड। बहुत अच्छा है ये। एल्यूड मतलब होता है रेफर टू, इसका मतलब और होता है to speak about somebody in indirect way, मतलब कोई चीज़ के बारे में बात करना, किसी के बारे में बात करना, लेकिन इनडायरेक्ट तरीके से। समझ में आया? मान लो मान लो आपके घर में कोई बंदा है, आप उसको टॉन्ट मारना है, है ना, तो आप मतलब वो मोबाइल चला रहा है, है ना, और आपको टॉन्ट मारना तो आप कैसे मारोगे कि आजकल तो लोग बहुत बिगड़ गए हैं, आजकल मोबाइल से तो लोगों की उंगली हटती नहीं है, आंखें बिल्कुल मोबाइल में गड़ा गड़ा के बैठे हैं। आपको पता है कि भैया ये भी मोबाइल चला रहा है तो वो समझ जाएगा कि यार मेरे बारे में बोल रहा है। इसी को बोलते हैं अल्यूड, और उसका पूरा टर्म नाउन बोलेंगे अल्यूजन, है ना। तो अल्यूड मतलब होता है इनडायरेक्ट तरीके से किसी के बारे में बात करना, किसी को रेफर करना। ओके, ध्यान रखना, भूल मत जाना भाई, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हैं। एक होता है इल्यूड, देखो भाई ये है ए वाला अल्यूड और ये है इल्यूड। इल्यूड मतलब होता है दोस्तों बच निकलना, टू स्केप। मान लो भैया आप कहीं मार्केट में गए हो, उधर लड़ाई हो गई, तो वहाँ से आप इल्यूड हो गए, मतलब बच निकल के निकल गए, मतलब उधर तलवार मलवार चल रही थी लेकिन आप अच्छे से आराम से इल्यूड हो गए, मतलब वहाँ से स्केप हो गए, बच निकले, धीरे से बच गए, है ना, इसी को बोलते हैं इल्यूड। ठीक है, ध्यान रखिएगा। टेंथ देखिए ये है दोस्तों ऑल्टरनेट, सभी को पता है, वन आफ्टर अनदर। ऑल्टरनेट मतलब एक के बाद एक, पहले ये फिर ये फिर ये फिर ये, एक के बाद एक, मतलब ऑल्टरनेट। ठीक है, ये तो सिंपल है। दूसरा देखो इलेवेंथ वाला है, ये है ऑल्टरनेटिव। वो ऑल्टरनेट था, ये है ऑल्टरनेटिव। ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है अवेलेबल इंस्टीड, मतलब सब्सटीट्यूट। मतलब जैसे मान लो आपको एक कोर्स करना, आपको बी करना था, है ना, और आपको लगा कि भैया मैं बी की जगह और कुछ कर लूँगा, मतलब मैं बी एस सी कर लूँगा, तो आप ये बोलोगे मेरे पास ऑल्टरनेटिव है यार, अगर मैं बी एस सी नहीं करूँगा तो मैं बी कर लूँगा, अगर बी नहीं करना तो मैं बी एस सी कर लूँगा। तो इसी को बोलेंगे ऑल्टरनेटिव, मतलब मेरे पास चॉइस है, मेरे पास सब्सटीट्यूट है। ओके, इसको ध्यान रखिएगा। I hope आपको पसंद आ रहा होगा वीडियो और आपको बहुत हेल्प मिलेगी दोस्तों, ट्रस्ट मी। ये पूरा ये कंटेंट कहाँ का पता है? नीतू मैडम का बुक, बुक का कंटेंट है ये, तो टेंशन की बात नहीं है। मतलब आपने ये पढ़ लिया, मतलब वो वाली इंग्लिश की बुक पढ़ ली, तो ईमानदारी से अच्छे से पढ़िएगा। ऑरल मतलब होता है दोस्तों ऑफ ईयर, ईयर से रिलेटेड है ये, मतलब अपने कानों से रिलेटेड को बोलेंगे ऑरल, है ना। अब मान लो कोई सेंटेंस ऐसा आ गया तो उसमें जब कान की बात होगी तो आप ये वाला ऑरल वर्ड यूज़ करेंगे, ये वाला मत कर देना भाई, समझ में आया? एक बार फिर से, ये ओरल तो अपने कानों से रिलेटेड है, लेकिन ये वाला ओरल मतलब होता है वर्बल। जैसे आप छोटे थे तो बचपन में आपका ओरल स्पीच होता था ना, ओरल ओरल टेस्ट होता था, बताओ पापा का नाम क्या है, बताओ तुम कहाँ से घर से आते हो, बताओ अपने इंडिया का वो क्या बोलते हैं, अपना नेशनल फ्लैग का क्या हिसाब है, जनगण मन किसने गाया, इस तरीके से ओरल आपका टेस्ट होता था, उसी को बोलते हैं वर्बल। मतलब सब कुछ मौखिक होता है, मतलब मतलब रिटर्न की कोई ज़रूरत नहीं है, सब ओरली होगा। ओके, फोर्टीन्थ एसेस मतलब क्या होता है, एक्सेस है ना, ये होता है अप्रोच, मतलब वहाँ पहुँच के अंदर होना, जहाँ आप पहुँच सकते हो, मतलब आपका एक्सेस है वहाँ, ठीक है। जैसे कंप्यूटर में आप अपना पासवर्ड डाल के साइट के अंदर एक्सेस करते हो, तो इसी को बोलेंगे भैया मैं अपनी मतलब पासवर्ड डाल के एक्सेस एक्सेस करने की कोशिश कर रहा हूँ, इस तरीके से आप यूज़ करोगे इसको, है ना। बस समझना है आपको, सारा क्लियर रहेगा। और एक होता है एक्सेस, मतलब ये होता है बहुत ज़्यादा मोर देन ड्यू, मतलब ये बोलोगे कि एक्सेस क्वांटिटी में मान लो आपको एक लीटर दूध लेना था, लेकिन आपने दो लीटर दूध लेके आ गए, तो आप मम्मी क्या बोलेंगी, आपने भैया एक्सेस क्वांटिटी में दूध लेके आ गए हो फालतू में, इसी को बोल देंगे एक्सेस। ऑलराइट, देखो जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट है उस पर ही थोड़ा टाइम देंगे, वरना सीधा पढ़ेंगे। सिक्सटीन होता है एवर्स। एवर्स मतलब बहुत अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है दोस्तों डिसलाइक करना होता है। क्या होता है? डिसलाइक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो दोस्तों फिर से देखो एक बार अच्छे से, एवर्स मतलब क्या होता है, टू डिसलाइक, मतलब किसी चीज़ को नापसंद करना, उसे बोलेंगे एवर्स। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार सिनोनिम में भी आ जाता है भाई कि एवर्स का मीनिंग क्या होता है। तो सिनोनिम वो दे देंगे लाइक करना होता है, पसंद करना होता है, डिसलाइक करना, तो आपको पता होना चाहिए डिसलाइक करना। इस तरीके से इंग्लिश कहीं से भी आ जाती है। ये देखिए दोस्तों सेवनटीन, इसका मतलब होता है एडवर्स। एडवर्स मतलब होता है अनफेवरेबल, जब अपनी परिस्थिति अपने फेवर में नहीं हो उसी को बोलते हैं एडवर्स। मतलब जब आपके प्रॉब्लम चल रही है आपके घर में या किसी चीज़ से, तो आप क्या बोलोगे कि मेरी अभी कंडीशन एडवर्स कंडीशन चल रही है, मतलब मेरे अनफेवरेबल काम हो रहा है, मतलब अपने फेवर में नहीं है कोई भी चीज़, ठीक है। तो इस तरीके से आप एडवर्स को याद रख सकते हैं। आगे देखो भाई एटीन्थ है एडवाइस। दोस्तों ये नाउन है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से बिल्कुल। Advice A D V I C वाला नाउन होता है, इसका मतलब होता है ओपिनियन, कि ओपिनियन क्या है भाई। जो नाउन की जब बात आएगी तो एडवाइस आएगा वी आई सी, लेकिन अगर वर्ब रहेगा तो वी आई एस ही आएगा पक्का। अच्छे से देखना बिल्कुल, यहाँ से क्वेश्चन बहुत आता है। तो एडवाइस अगर वर्ब है इसका मतलब है to offer an opinion. Meaning same है लेकिन कंडीशन अलग अलग बताता हूँ कैसे। जैसे भैया एडवाइस मतलब है कि भैया ओपिनियन, आप, आप किसी बोलते हो भैया मैंने तो उसको एडवाइस दी थी बट उसने नहीं ली मेरी एडवाइस, ठीक है। तो आप उस, आपने अपना ओपिनियन दिया था उसको, लेकिन उसको पसंद नहीं आया सामने वाले को। लेकिन जैसे आपके मम्मी पापा आपको एडवाइस करते हैं, मतलब ऑफर करते हैं ओपिनियन, मतलब बताते हैं कि भैया इस तरीके से पढ़ाई करो, ऐसे स्कूल जाओ, ऐसे कपड़े पहनो, तो ये एडवाइस करते हैं वो, समझ में आया, ये वर्ब के उसमें यूज़ होता है। तो ध्यान रखिएगा वर्ब के उसमें यूज़ होगा तो एस वाला आएगा और नाउन रहेगा तो आई सी ई वाला आएगा। ओके, पक्का याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
और क्या भाई ट्वेंटी वाला देखिए अफेक्ट, ये है दोस्तों इंपॉर्टेंट वर्ब। देखो अफेक्ट अगर वर्ब में यूज़ होगा इसका मतलब होता है टू इन्फ्लुएंस, मतलब क्या प्रभाव पड़ रहा है उस चीज़ का। जैसे अभी अपना कोविड नाइन्टीन चल रहा है, कोरोना कोरोना वायरस चल रहा है, तो कोरोना वायरस क्या कर रहा है, अपने बहुत सारे लोगों को अफेक्ट कर रहा है, अपनी जनता को। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ करोगे कि भैया कोरोना वायरस का इन्फ्लुएंस, उसका प्रभाव बहुत बेकार है, लोगों की मौत हो गई है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो मतलब बहुत परेशान हो रहे हैं लोग, है ना, बहुत ज़्यादा दिक्कतों में आ रहे हैं, तो ये अफेक्ट कर रहा है। तो इस तरीके से आपको वर्ब में यूज़ करोगे कर रहा है। लेकिन आगे देखो ट्वेंटी वन का, ये होता है इफेक्ट, ये होता है दोस्तों नाउन, है ना। नाउन में कैसे यूज़ करोगे कि भैया कोरोना वायरस की वजह से लाखों लोगों की मौत हो गई, तो ये उसके इफेक्ट रहा, ये उसका रिजल्ट रहा। समझ में आया? मतलब अभी तो प्रॉब्लम चल रही थी लेकिन उसका रिजल्ट क्या रहा, तब उसको इफेक्ट यूज़ करेंगे, भैया इतने लोगों को इफेक्ट किया उसने और ये उसका रिजल्ट रहा कि लाखों लोग मर गए। इस तरीके से आप इसको लिंक करेंगे, याद करेंगे। यही डिफरेंस रहता है दोस्तों, यहीं से क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। मान लो उसमें आ गया आपके कॉम्प्रिहेंशन में अफेक्ट और अफेक्ट, तो अगर आपको मीनिंग नहीं पता है कि किस सेंटेंस में वर्ब यूज़ होगी, कहाँ नाउन यूज़ होगा, तो आप इसको गलत कर देंगे, लेकिन ये नहीं होना चाहिए दोस्तों, है ना। ट्वेंटी सेकेंड देखिए, ये होता है दोस्तों अपोजिट। बहुत अच्छा है ये, ये अपोजिट नहीं है, ये अपोजिट है, ए से स्टार्ट हुआ है, है ना। A double P O S I T, apposite मतलब होता है प्रॉपर, मतलब पूरा पर्याप्त होता है। मतलब आपने, आपने वो घर में दूध वाला आया, आपने, आपको एक लीटर दूध चाहिए था, तो आपने एक लीटर दूध ले लिया और आप बोल रहे हो हाँ भैया मेरे को बिल्कुल अपोजिट दूध मिल गया है, मतलब जितना पर्याप्त मेरे घर वालों को ज़रूरत रहती है उतना दूध मैंने ले लिया है, मतलब पर्याप्त दूध ले लिया है। इस तरीके से आप अपोजिट वर्ड को यूज़ करना, ठीक है। या आप किसी कोई पूछे भाई तुम्हारे पास पर्याप्त मनी है कि नहीं, तो आप कहोगे I have apposite money, मतलब मेरे पास पर्याप्त धन है, पर्याप्त मनी है, है ना, इंपॉर्टेंट है। लेकिन ट्वेंटी थर्ड वाला है अपोजिट, ये होता है दोस्तों उल्टा, इन फ्रंट ऑफ, कॉन्ट्रेरी, सीधा सीधा अपोजिट, मतलब कोई है जैसे आपके सामने कोई अपोजिट खड़ा है या आपके साथ कोई चीज़ ऑपोजिट हो गई, आप सोच रहे तो हमारे साथ कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, है ना, और मान लो अनफॉर्चुनेटली नहीं हुआ तो उसके अपोजिट में काम हो गया, ठीक है। या आपने कुछ अच्छा होप किया था कि आप गाड़ी ले लोगे लेकिन उसका उल्टा ही हुआ, गाड़ी ले ही नहीं पाए, है ना, तो इसको बोलेंगे अपोजिट। याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखिए दोस्तों ट्वेंटी फोर्थ है अमेंड। अमेंड मतलब होता है दोस्तों किसी चीज़ को इम्प्रूव करना, तो आप इस वर्ड को यूज़ करेंगे। अमेंड अगर कहीं दिख गया इसका मतलब होता है इम्प्रूव करना, ठीक है। कोई चीज़ों में इंप्रूवमेंट होता है ना तो अमेंड करना होता है। मान लो आपके घर में मतलब आपने पुताई वुताई करवाई है और ज़्यादा इंटीरियर डिज़ाइन करवा रहे हो, तो आप क्या करवा रहे हो, आपके घर के अंदर अमेंड करवा रहे हो, अमेंड, है ना। इसलिए बोलते हैं ना अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट्स क्यों बोलते हैं दोस्तों कि इस फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत क्या हुआ, मतलब अमेंडमेंट मतलब संशोधन हुआ है, चीज़ें इंप्रूव हो गई हैं, समझ में आया। इसलिए अमेंडमेंट बोलते हैं Constitution की टर्म में, पॉलिटी की टर्म में, कि भैया अपना फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, ठीक है, समझ में आया। इस तरीके से फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था जिसमें राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया था। तो अमेंडमेंट मतलब होता है वही कि कुछ चीज़ का इंप्रूवमेंट करना, उस चीज़ में सुधार करना, इस चीज़ से आप इसको लिंक करिएगा, है ना। बहुत बेसिक टर्म है लेकिन आपको पता होनी चाहिए।
ट्वेंटी फिफ्थ इमेंड मतलब क्या होता है? वो था अमेंड, ये है emend, to remove the mistakes. अगर इमेंड दिख गया कहीं, इसका मतलब है कि भैया मिस्टेक्स जो हैं उनको कम करना, रिमूव कर देना, है ना। आपकी जैसे एक बच्चा, आपका छोटा बच्चा, छोटा भाई बहन है, उसकी कॉपी में उसने बहुत सारी चीज़ें गलत गलत लिखी हैं, तो आप क्या करोगे, इमेंड करोगे, मतलब उसकी मिस्टेक्स को रिमूव करोगे, मिटा दोगे रबर से, है ना, सही कर दोगे। तो मिस्टेक्स कम करने को बोलते हैं इमेंड। ये मतलब एक बार में याद नहीं होगा आपको, दो तीन बार देखना पड़ेगा तब याद रहेगा, है ना। मैंने भी बहुत मेहनत करके चीज़ों को याद किया था, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ बिल्कुल सच की बार बार रिपीटेशन करके याद करना, वरना आप भूल जाएंगे इनको भी, है ना। तो भूलना नहीं है भाई, अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि यार टाइम बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत प्रीशियस है, यूज़ करो उसको। ट्वेंटी सिक्स अमोरल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, अमोरल और इमोरल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अच्छे से फोकस करना, आंखें बिल्कुल स्क्रीन पर होनी चाहिए और कान के पर्दे एकदम खुले। देखो भाई, अमोरल मतलब होता है हैविंग नो मोरल सेंस, मतलब मैंने ट्रिक ये बनाई थी, अमोरल के अंदर मैंने ए बनाना तो मैंने ए को बेबी कर लिया, अ बेबी, अ बेबी, क्योंकि बेबी से मैंने लिंक किया है कि जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको कुछ पता नहीं होता है क्या सही क्या गलत है, मतलब उनको नहीं पता कि भैया किस कंडीशन में क्या बोलना चाहिए क्या नहीं है, वो तो कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, उनको कोई सेंस नहीं है कि मैं ये हरकतें कुछ भी कर रहा हूँ या मस्ती कर रहा हूँ तो ये अच्छी है या बुरी, क्योंकि बच्चे हैं वो। अमोरल, क्योंकि कंफ्यूज इधर मैं इसलिए होता था बहुत ज़्यादा, मैं आपको नहीं करना चाहता, मैं कंफ्यूज हो जाता था अमोरल किसके लिए, इमोरल किसके लिए। फिर मैंने इमोरल से फिर अपने लिए बनाया, आई आया, मतलब आई मतलब मैं खुद, तो I am immoral अगर मैंने ऐसा बना लिया, मतलब मुझको सब पता है कि क्या गलत है क्या सही है, लेकिन तब भी मैं चीज़ों को फॉलो नहीं करता हूँ। एक बार फिर से, अमोरल मतलब होता है एक छोटा बच्चा जिसको सही गलत का कुछ पता नहीं है, उसे बच्चे के टर्म में यूज़ करना, याद रखना कि बच्चे के से लिंक कर लेना कि बच्चा बिल्कुल पता होता है अमोरल, उसको कुछ नहीं पता होता क्या सही क्या गलत है। लेकिन इमोरल मतलब होता है not conforming to moral standard, मतलब मुझे जो अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से जो करना चाहिए सोसाइटी के हिसाब से प्रॉपर, वो चीज़ें मैं नहीं कर रहा हूँ, मतलब मैं अमोरल हूँ, मैं भ्रष्ट तरीके से हूँ, भ्रष्ट हूँ एक तरीके से, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिए इमोरल वाले को। इमोरल खुद के लिए लिंक करना, अमोरल की बात आएगी तो छोटे बच्चे से याद करना कि बच्चे को कुछ सेंस नहीं होता है, अपने को पूरा सेंस होता है कि क्या सही क्या गलत, किसी को मर्डर करना गलत बात है, किसी को मारना गलत बात है, लड़ाई करना गलत बात है, लेकिन तब भी आप कर रहे हो, तो ये इमोरल आएगा फिर इसमें, ओके। ट्वेंटी एट देखिए एंटिक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये एक बार मैं फिर से बोलूँगा दोस्तों, बिल्कुल सच बोलूँगा, आपसे झूठ नहीं बोलूँगा, एक बार मैं याद नहीं होंगे एंटिक्स, आप भूल जाएंगे। तो एंटिक्स मतलब क्या होता है, A N T I C S, ये होता है tricks, try to make laugh, किसी को बहुत ज़ोर से हंसाना, बहुत एंटरटेन करना, है ना, ऐसी हरकतें करना कि लोग खुश हो जाएं, है ना, एंटिक्स। तो मैं भी कोशिश करता हूँ अपने वीडियोज़ में ताकि थोड़ा एंटरटेनिंग फनी रखूँ ताकि लोग खुश हो जाएँ, तो एंटिक्स इसी को बोलेंगे, किसी को हंसाना, ओके। अब देखो आगे ट्वेंटी नाइन है एंटिक्स, ये दूसरा एंटिक्स है भाई, ये वाला वही है पुरातत्व विज्ञान वाला कि भैया पाँच सौ साल पुरानी अपने डायनासोर की खोपड़ी मिल रही है, कहीं उसकी पूंछ मिल रही है, कहीं उसका पंजा मिल रहा है, ठीक है। तो एंटिक्स मतलब पुरानी चीज़ें, एंशिएंट पीसेस ऑफ आर्ट, कुछ भी मतलब आपने गड्ढा मड्डा खोद दिया, किसी की मुंडी निकल के आ गई कहीं कंकाल की, तो ये एंटिक्स ये इसको बोलेंगे। लेकिन ये वाला एंटिक्स आ गया कहीं तो इसका मतलब होता है किसी को हंसाना, ओके दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, है ना।
अब देखो भाई थर्टी, ये है अप्रेज। अप्रेज बहुत अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है एसेस द क्वालिटी ऑफ, किसी चीज़ का मूल्यांकन करना, ठीक है। जैसे आपके एक ऑफिस में अप्रेजल लगते हैं, अप्रेजल होते हैं, मतलब जो बंदा परफॉर्मर है, जो एम्प्लॉय है, इसका जो बॉस वो करेगा, अप्रेजल देगा, अप्रेजल कि हाँ यार बंदा अच्छी क्वालिटी का काम करता है, बहुत मेहनत से काम करता है, इसका प्रमोशन करो। तो उस टाइम पे आपका अप्रेजल होना बहुत ज़रूरी होता है, मतलब मूल्यांकन होता है। तो अप्रेज की बात आएगी, मतलब क्वालिटी को चेक करना कि क्वालिटी कैसी है, उसकी वैल्यू क्या है। तो ये कई बार यूज़ हो चुका है दोस्तों, ये एंटोनियम सिनोनिम में आ जाएगा। अप्रेज वाला दे देंगे, उसका मतलब बता देंगे कि सिनोनिम में इसका कौन सा सही है। तो अगर एक्सेस द क्वालिटी ऑफ दिखा तो टिक मार देना आप। तो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में सिनोनिम एंटोनियम में क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, तो आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। ये देखिए थर्टी वन, ये है अप्राइज, और शानदार, ये बहुत शानदार है। अप्राइज मतलब होता है इन्फॉर्म करना होता है। पहले के ज़माने में आपको पता होगा राजा लोगों को, महाराज महाराज हमारे अपने अपने साम्राज्य पे किसी ने दुश्मन ने हमला कर दिया है, तो जो बंदा आता था ना महाराज महाराज करके कि भैया महाराज को बताने के लिए कि युद्ध पर युद्ध हो गया है, हमला हो गया है, तो अप्राइज करना होता है, इन्फॉर्म करना। समझ में आया? अपने ये राजा साहब बैठे हैं और कोई इधर से सेवक आता था, दौड़ते दौड़ते घबरा घबराते बोलता महाराज हमारे यहाँ अपने दुश्मन ने युद्ध कर दिया है, हमला कर दिया है, तो वो इन्फॉर्म करता था ना, उसी को बोलते हैं अप्राइज करना। ठीक है, समझ में आया? जैसे आपके कॉलेज से कोई नोटिफिकेशन आया या आपके फ़ोन में कोई नोटिफिकेशन आया कि बैंक ने आपको अप्राइज कर दिया कि भैया कि आपके अकाउंट में पैसे कम है तो अकाउंट को मेंटेन करने के लिए पाँच हज़ार रुपये जमा कर दें, तो वो अप्राइज कर देंगे आपको, है ना, इन्फॉर्म कर देंगे। इस चीज़ को ध्यान रखना, भूल मत जाना भाई। थर्टी टू क्या है दोस्तों, ये बहुत अच्छा है, एल्यूजन मैंने बता चुका हूँ, है ना, वो एल्यूड कर एल्यूड था लेकिन ये एल्यूजन है, है सेम। एल्यूजन मतलब होता है इनडायरेक्ट रेफरेंस, मतलब वही किसी दूसरे व्यक्ति के बारे में इनडायरेक्ट तरीके से बताना। समझ में आया? जैसे आप किसी के बारे में एड्रेस दे रहे हो कि एक काम करो तुम वहाँ चल जाओ, वहाँ तुम्हारा काम हो जाएगा, तो आप इनडायरेक्ट रेफरेंस दे रहे हो किसी को, मतलब तुमने नाम भी नहीं लिया और आप समझ गए कि आप मान लो किसी को दारू की दुकान पे जाना है, है ना, तो आपको इशारे में कैसे बताएगा वो, एक काम करो तुम यहाँ सीधे जाओ और उधर एम पी नगर में जाकर बस एक बार उधर पूछ लेना, तुम्हारा काम हो जाएगा। समझ में आया? तो इनडायरेक्ट रेफरेंस आपने दे दिया, एल्यूजन कर दिया आपने, इसी को बोलते हैं इनडायरेक्ट रेफरेंस। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, मैं फिर से बोलूँगा, जिस सिनोनिम में क्वेश्चन आ जाता है तो आपको पता होना चाहिए सारी मीनिंग्स, तब जाके आप चैंपियन बनेंगे। और चैंपियन बनने के लिए कीमत चुकानी पड़ेगी। है दम कीमत चुकाने की? अगर अगर अभी तक वीडियो देख रहे हो तो तुम में दम है, तुम धूम मचाओगे, देखना। तो भाई अच्छे से इसको पढ़ो। एल्यूजन मतलब होता है indirect reference. Thirty second illusion, thirty third है ना, थर्टी थ्री नंबर का इल्यूजन मतलब होता है डिसेप्शन। इल्यूजन मतलब होता है वही भ्रम टाइप का कि भैया आपने नशा में, आप नशा में हो और आपको अपनी बीवी कैटरीना कैफ से जैसी दिख रही है और मेरी बीवी कैटरीना कैफ, मतलब आप इल्यूजन में हो, आप डिसेप्शन में हो, धोखे में हो, भैया ऐसा है ही नहीं है। असली में जब नशा उतरेगा तब पता चलेगा कि अरे सब माहौल ख़राब ही है, कुल मिला कोई कैटरीना कैफ नहीं है, तो उसको बोलते हैं इल्यूजन, है ना, भ्रम हो जाता है। समझ में आया? जैसे कोई पति आता है अपनी बीवी को देखता है तो वो चार चार दिखती है, तो उसको इल्यूजन हो रहा है, है तो उसकी एक ही बीवी, एक तो झेला नहीं रही बेचारा, चार चार और आ गई तो उसका खेल ही हो जाएगा, निपट ही जाएगा गरीब, तो इल्यूजन उसी को बोलेंगे। ओके, थर्टी फोर देखिए, ये है दोस्तों बिसाइड। बिसाइड होता है बाय द साइड ऑफ, बहुत शानदार है। एक प्यारी सी लड़की यहाँ बैठी है पार्क में और यहाँ जगह है, तो आप जाके उस लड़की के बिसाइड में बैठ जाओगे, मतलब बाजू में जाके बैठ जाओगे, तो इसी वर्ड को बोलेंगे बिसाइड, है ना। तो ऐसा बोलोगे I was sitting beside her. आप अपने दोस्त को क्या बताओगे, भाई मैं वहाँ गया था, बढ़िया सी लड़की बैठी थी, and I was sitting beside her, मैं पार्क में उसके बाजू में बैठा था। तो बिसाइड का मतलब होता है बस जस्ट बाजू में, साइड में, पक्का याद रखने का, और ये बिल्कुल एग्जाम्पल से याद रखना, भूलना मत। लेकिन 35 नंबर का देखो, बिसाइड्स मतलब होता है के अलावा, अपार्ट फ्रॉम, मतलब ये बताया था कि भाई मतलब जैसा आप बोलोगे भैया कि मेरा एक दोस्त रोहन है, रोहन के अलावा पार्टी में अपना बिट्टू भी आया था, पिट्टू भी आया था, पिंकू भी आया था, फिंकू भी आया था, और प्रीति भी आई थी, और प्रियंका भी आई थी, और सब आए थे, है ना। तो आप ये बोलोगे कि भैया बिसाइड्स रोहन, है ना, besides Rohan all were there, मतलब ये भी था, मोहित भी था, बिट्टू भी था, पिंकी भी थी, सब थे। तो बिसाइड्स मतलब के अलावा, इसको ध्यान रखना कि इसके अलावा ये भी। आप बोलोगे भैया आपने मॉल से क्या लेके आए हो, तो आप बोलोगे beside this shirt, besides this shirt, shirt के अलावा मैंने पैंट भी लेके आया हूँ, चड्डी और बनियान दोनों ये भी लेके आया हूँ। तो आप बिसाइड्स के अलावा में यूज़ करना, इस चीज़ को ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, भूलना मत भाई। मैं बहुत मेहनत से, बहुत खून पसीने से, बिल्कुल ताकत के साथ पढ़ा रहा हूँ, अच्छे से ईमानदारी से, तो आप भी अच्छे से पढ़िएगा भाई, है ना। थर्टी सिक्स देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये होता है ब्रिडल। ब्रिडल मतलब होता है दोस्तों लगाम, घोड़े के उसमें लगाम होती है ना, उसी को बोलते हैं हेड गियर ऑफ हॉर्स, इसी को बोलते हैं ब्रिडल, ठीक है। ब्रिडल लगाम होता है, लेकिन नीचे देखो अभी बताता हूँ मैं, ब्रिडल मतलब लगाम, ध्यान रखना बिल्कुल भूल मत जाना। क्वेश्चन ये आता है, सिनोनियम आ जाएगा, ब्रिडल का मीनिंग क्या होता है, तो वो पूछ लेंगे what is the synonym of bridle. अगर आपको नहीं पता कि लगाम है तो फिर आप गलत कर दोगे और आपसे नहीं बन पाएगा, इसलिए vocabulary इंप्रूव करना पड़ेगा आपको धीरे धीरे करके, ठीक है। थर्टी सेवन देखिए, ये है ब्रिडल मतलब लगाम, लेकिन ये है ब्राइडल, ये भैया रिलेटेड टू ब्राइड, अपनी दुल्हन और दूल्हे से रिलेटेड ये ब्राइडल होता है, है ना। ब्राइड ग्रूम बोलते हैं ना अपनी दुल्हन को, तो भैया तो ब्रिडल मतलब ये होता है, ये दुल्हन दूल्हे से रिलेटेड होता है, लेकिन ये वाला ब्रिडल लगाम से रिलेटेड होता है, भूलना मत, है ना। चलो भाई थर्टी एट देखिए, बेनिफिशियल मतलब यूजफुल होता है कि भैया अगर आप पढ़ाई करोगे तो it will be beneficial for you, अच्छा रहेगा आपके लिए, बहुत फ़ायदेमंद रहेगी इस तरीके से। या फिर आप ऐसे संतरे अनार पपीता खाओगे तो it will be beneficial to your health, ऐसा बोल सकते हो। तो बेनिफिशियल मतलब यूजफुल, फ़ायदेमंद, ओके। थर्टी नाइन देखिए, बेनिफिशियरी बहुत शानदार है, वन हु रिसीव्स बेनिफिट। मान लो अनफॉर्चुनेट एग्जाम्पल ले रहा हूँ, आ, आ, आप हो हैं और आपकी फैमिली में कोई बंदा है, है ना, या कोई बंदा है और उसकी फैमिली का बंदा है, तो मान लो वो बंदा किसी एक्सीडेंट में निपट गया, तो इसका सारा अकाउंट का पैसा किसको मिलेगा, उसके बेनिफिशियरी को मिलेगा, जिसमें उसने बेनिफिशियरी का नाम डाला होगा ना, उसके भाई बहन का, पापा मम्मी का, किसी का भी, तो वो जो पैसा है, जो उतना प्रॉपर्टी है, वो इस बंदे को मिल जाएगी। इसी को बोलते हैं बेनिफिशियरी, है ना। तो अकाउंट जब बनते हैं तो उसमें बेनिफिशियरी का नाम ज़रूर लिखवाते हैं, तो आपको पता भी होगा घर में, ये बहुत बेसिक चीज़ है कि मतलब अगर सामने वाले के साथ कोई दुर्घटना हो गई तो उसका जो पैसा है, उसका जो अमाउंट है, वो इस बेनिफिशियरी को मिल जाएगा जिसका नाम लिखा, मान लो रोहन नाम लिखा है तो रोहन भाई के मज़े हो जाएंगे एक तरीके से, लेकिन मज़े क्या हो जाएंगे, ये तो बेचारा लॉस हो गया ना, तो बेनिफिशियरी इसको फ़ायदा मिल जाएगा, बस इतना याद रखिएगा।
फोर्टी क्या है? बोर। ये बहुत अच्छा है, ये बोर है मतलब अ पिग, इसको याद रखना पड़ेगा। वैसे आप याद रखोगे कभी याद नहीं आएगा। बोर मतलब होता है पिग। मैंने इस ट्रिक बनाई थी कि भैया पिग, पिग को बोरे में भर के ले गए कोई, है ना। तो ये सच है, ये उधर छोटी जगह में जब उधर सुअर पकड़ते हैं, जो आप जो अपने जूते बढ़िया पॉलिश करते हो ना शानदार तरीके से, तो जो आपका ब्रश होता है ना कड़क कड़क बालों वाला, वो सुअर के बालों का ही बनता है, ठीक है। तो क्या करते हैं छोटी जगह में, मैंने तो देखा भी इवन, तो क्या करते हैं छोटी जगह में इतना बड़ा एक वो ऐसा पकड़ के जाल से ले जाते हैं और ऐसे सुअर को पकड़ लेते हैं, फिर उसको पकड़ के उसके बाल निकाल के और फिर जमा कर देते हैं कंपनी में, फिर कंपनी धो धा के उनको प्रॉपर ब्रश बना देती है और आप जूते जो पॉलिश करके चमक चमक के जाते हो ना, तो वो उसके सुअर के बाल होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट ये बात भी। और क्या है, बोर। बोर मतलब होता है टू टॉलरेट और to produce. V two of bear, bear की सेकेंड फॉर्म है बोर, है ना। इसी का मतलब होता है कि टॉलरेट करना भी होता है और प्रोड्यूस करना भी मतलब होता है, ठीक है। समझ में आया? ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये अलग अलग सेंस में यूज़ होता है। अगर कोई बोर बोल रहा है तो एक टॉलरेट करने के सेंस में भी होगा कि यार वहाँ बहुत दिक्कतें हो रही थी बट फाइनली बी बोर्ड, है ना। तो भैया आपने टॉलरेट किया। लेकिन कोई जैसे बच्चे बच्चे को जन्म दिया ना, जैसे किसी ने, तो उसको भी बोर बोल सकते हैं। जैसे कोई जानवर है, जानवर ने अपने बच्चे को जन्म दिया, तब भी प्रोड्यूस करने के सेंस में बोर यूज़ करेंगे। तो ये डिपेंड करता है कि आप कैसे यूज़ करते हैं और सेंटेंस कैसा है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, रिवीजन करिएगा इसका, है ना। फोर्टी सेकेंड देखिए, बॉट, ये है V two and V three of buy. Buy की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म भैया क्या है अपनी बॉट है। तो ये सिंपल सा आपको पता होना चाहिए ये, क्यों अगर, अगर पता नहीं होगा ना तो फिर आप गलत कर दोगे ये। तो आपको वर्ब भी पता होना चाहिए कि किसका क्या होता है किसका क्या नहीं होता। मैं आपसे पूछूं कि कॉस्ट, कॉस्ट की जो फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म क्या होती है। कोई अगर चैंपियन पढ़ने वाला बंदा है तो ज़रूर बताए, अगर नहीं पता तो मैं बताऊंगा अगले वीडियो में। लेकिन अगर कोई चैंपियन है, सिंसियर बंदा है, किसी में दम है बंदा कि हाँ भाई मैं आंसर दे सकता हूँ, तो ज़रूर बताए, मैं जानना चाहूँगा। फोर्टी थ्री ब्रॉट क्या होता है? V two and V three of bring. Bring की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म को क्या बोलते हैं? ब्रॉट, है ना। जैसे मैंने तुम्हारे लिए मैंगो खरीद कर लेके आया हूँ तो I brought you I brought mangoes for you, इस तरीके से मैं आपको बोलूँगा। ओके, फोर्टी सेकेंड देखिए कैच, बहुत अच्छा है, to take hold of something when it is moving. मान लो भाई क्या करना है, आप क्रिकेटर ने छक्का मारा और बॉल यहाँ जा रही जा रही जा रही, बॉल मूव कर रही मूव कर रही और बढ़िया विराट कोहली आया और यहाँ से विराट कोहली ने कैच पकड़ लिया, तो उसने कैच ले लिया, मतलब बॉल मूविंग स्टेट में थी और उसने कैच पकड़ लिया, इसी को बोलेंगे कैच करना। लेकिन फोर्टी फिफ्थ में देखिए होल्ड, होल्ड मतलब क्या होता है? To take hold of something when it is static, है ना। होल्ड मतलब ये है कि आपका मतलब स्टैटिक चीज़ में आप हाँ ये स्टैटिक आपकी गाड़ी खड़ी है, आप बोल रहे दो मिनट भाई गाड़ी पकड़, मैं अब भी आ रहा हूँ इधर से, वो क्या बोलते हैं च्युइंगम लेके आ रहा हूँ या सिगरेट लेके आ रहा हूँ, है ना। दोस्त लोग ऐसे ही बोलते हैं ना, भाई गाड़ी पर रुक दो मिनट पकड़ गाड़ी को, मैं सिगरेट या दारू लेके आ रहा हूँ, तो होल्ड करके खड़े रहोगे आप। तो जो स्टैटिक चीज़ है उसको होल्ड करते हैं, जो मूविंग होती है उसको कैच करते हैं, ध्यान रखिएगा। फोर्टी सिक्स बहुत अच्छा ये होता है चाइल्डिश और ये हो, इसका मतलब होता है फूलिश। आपका कोई दोस्त, आपकी मित्र, आपकी दोस्त, दोस्त नहीं कोई तो होगी जो फूलिश हरकत करती होगी, या आपका दोस्त होगा जो फूलिश हरकत करता होगा, तो आप उससे बोलोगे कि डोंट बी चाइल्डिश, मतलब ऐसे बच्चों जैसी फूलिश हरकत मत करो। तो आप उसको क्या बोलोगे, डोंट बी चाइल्डिश, मतलब ऐसी फालतू की मतलब हरकतें मत करो फूलिश वाली, मतलब बेवकूफ़ वाली।
अगर इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई बड़े बच्चे, जैसे अपन लोग सब बड़े बड़े बच्चे हो गए हैं, अब अपन छोटी छोटी हरकतें करेंगे तो वो फूलिश कहलाएगी। तो उसको क्या बोलेंगे भैया डोंट डू चाइल्डिश मिस्टेक्स. तो कोई मुझसे कहे Gaurav don't don't be childish, इस तरीके से मुझे यूज़ करके बताएगा वो। लेकिन चाइल्ड लाइक अगर बोलोगे आप तो इनोसेंट। अब इनोसेंट किसको बोलो, जैसे कैटरीना कैफ को उठा लूँ, कैटरीना कैफ कितनी इनोसेंट दिखती है ना, कितनी प्यारी सी लड़की है, तो बहुत उसको क्या बोलेंगे कि भैया वो चाइल्ड लाइक है बिल्कुल। Katrina Kaif is child like, बहुत इनोसेंट है, बहुत प्यारी सी है, बिल्कुल अच्छे से बात करती है, कभी ऐसा कोई कंट्रोवर्सी नहीं है और कभी किसी को कुछ गलत भी नहीं बोलती। तो ऐसा लिंक कर लेना कि भैया चाइल्ड लाइक कोई प्यारा सा बच्चा है, या कोई बच्चा तो छोटे में जाएगा लेकिन कोई बड़ा सा लड़की है, लड़का है और वो बहुत प्यारा सा दिख रहा है चाइल्ड लाइक, तो आप उसको इस तरीके से यूज़ करोगे, है ना। तो चाइल्ड लाइक मतलब इनोसेंट और चाइल्डिश मतलब फूलिश, डिफरेंस याद रखना, भूलना मत भाई। 48 देखिए, कंटिन्यूअल मतलब होता है हैपनिंग रिपीटेडली, जो कंटिन्यू चली चलती हैं चलती हैं हैपनिंग रिपीटेडली उसको बोलते हैं। जो कंटिन्यू चीज़ें चली आती हैं उसको बोलेंगे हैपनिंग रिपीटेडली मतलब कंटिन्यूअल, है ना, जो चीज़ कंटिन्यू है। ओके, 49 और देखिए और ख़त्म करते हैं ये पचास के बाद। और क्या है, 49 है कंटिन्यूस होता है ये विदाउट ब्रेक, ये भी वही है कि ये कंटिन्यूस मतलब विदाउट ब्रेक, आपकी पढ़ाई कंटिन्यूस चल रही है, कंटिन्यूस चल रही है और एक टाइम आएगा आप धूम मचा दोगे, आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा और मजे आ जाएंगे, घर वाले खुश, आप भी खुश। तो बस कंटिन्यूस स्टडी करना है और चैंपियन बनना है भाई। लास्ट वाला देखो, क्रेडिबल मतलब क्या होता है दोस्तों, बिलीवेबल, ऐसी चीज़ जिस पर विश्वास करा जा सके तो उसके बोलते हैं क्रेडिबल। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। क्रेडिबल एक बार फिर से एंटोनिम सिनोनिम आ सकता है कि सुडोनिम क्या होता है क्रेडिबल का, बिलीवेबल, जिस पर विश्वास कर सकते हैं। बस दोस्तों इतना ही पढ़ाऊंगा आज आपको, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। बाकी के अभी पचास पढ़ाए हैं और फिफ्टी वन से हंड्रेड तक मैं नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा अगर आप कहेंगे तो। और वैसे मैंने वीडियो बना लिया, मैं पक्का बनाऊंगा। Thanks for watching this video guys, please do comment अगर वीडियो अच्छा लगा हो, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो, कुछ सीखा हो आपने, तो आपको बताने के लिए मेरे आपके दिल की बात कि आप मेरे बारे में क्या सोचते हो, कमेंट करके बताना बहुत ज़रूरी है कि वीडियो कैसा लगा। मैं उम्मीद करूंगा और यूट्यूब चेक करूंगा बार बार कि कौन कमेंट करके मुझे बता रहा है कि वीडियो कैसा लगा। और भाई आपकी ग्रोथ के लिए सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो नोटिफिकेशन नहीं आएंगे, इसलिए सब्सक्राइब कर लो। शानदार शानदार वीडियोस आपको मिलेंगे और साढ़े तीन सौ से ज़्यादा भैया इस चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं जीके के, तो with the help of tricks सबसे बेस्ट पार्ट। तो अगर किसी को लगता है कि हमको जीके समझ में नहीं आती तो प्लीज़ वीडियो जाके देखे, आपकी हेल्प करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैं शानदार वीडियो डाल दूंगा with the help of tricks, जरूर जाके देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, हंड्रेड एंड टेन परसेंट गारंटी मेरे दोस्तों। आप एकदम खुश हो जाएंगे, आप कहेंगे कि अब जाके चैनल मिला वर्ल्ड क्लास। चलो भाई इतना ही बोलूँगा, revision is the key, never underestimate the power of revision. Bar bar revision करिए और अच्छे से परफॉर्म करिए, पाँच छः घंटे हर दिन पढ़ाई करिए ईमानदारी से, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। बस इतना ही कहना था। Thank you so much guys, never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are.